गुद मॉर्णिंग फ्रेंड्स इन लास्ट वीडियो वी फिश्कस्त दा यूनिट आप क्राइप ऐड़ा सा रिवाइस कर लेते हैं फंड़ामिनटल यूनिट्स क्या होती हैं और हमने क्या डिसकस कर रहा था तो देर आर सेवन फंड़ामिनटल यूनिट्स seven fundamental units क्या होती थी distance कोई भी हो length, breath, height उसे L से लिखते थे mass कोई भी हो उसे M से लिखते थे कोई भी time हो उसे T से लिखते थे कोई भी electric current हो उसे A से लिखते थे और temperature को K से या theta से represent करते थे बाकी इन दो का मैंने बताया था कि कोई use नहीं होता है तो आगे चलकर आज हम जानते हैं कि what are derivative units कि जो इसका दूसरा टाइप है derivative units क्या होती है तो चलते हैं the unit which are obtained with the help of fundamental units कि ऐसी units जिनको fundamental unit की help से निकाला जाता है उनको हम derivative units के नाम से जानते हैं तो आएए देखते हैं कि क्या-क्या हमारी derivative units हो सकती हैं तो पहली हम निकालना चाहते हैं और dimension निकालने से पहले derivative units पढ़ने से पहले मैं एक चीज़ आपको और बताना चाहता हूँ कि किसी भी टमकी अगर हमें unit पता करनी है या dimension निकालनी है तो उसका अगर हमें formula मालूम है तो हम easily उसकी dimension को निकाल सकते हैं देखिए कैसे जैसे first example हम लोग लेते हैं area तो area हम लोग कैसे find out कर सकते हैं किसी भी चीज़ का length into breath तो length भी हमारी एक distance है और breath भी हमारी एक distance है और length और breath distance है और distance दोनो fundamental quantities हैं तो length की dimension हम लोग पढ़ चुके हैं breath ये भी एक distance है उसकी dimension L तो L और L मिलकर हो गया L square और दोनों निकली किसकी वज़े से area की dimension fundamental unit की वज़े से निकली that is why area is called derivative unit तो area की dimension हो गई L square similarly अगर हमें किसी भी चीज़ का volume निकालना है तो length into breath into height तीनों फिर से distances हैं तो इसका मतलब L into L into L बल गया L cube इसी तरह से density अगर हम निकालते हैं तो density हम लोग निकालते हैं mass upon volume कैसे find out करते हैं mass फिर से एक fundamental quantity है M upon volume कैसे निकालते हैं अभी उपर निकाल चुके हैं तो M upon L cube और जब L cube उपर जाएगा तो ये बन जाएगा L की पावर minus 3 तो इसका मतलब density की dimension आ गई ML minus 3 similarly अब हम लोग यहां से बात करते हैं velocity और speed दोनों एक ही चीज होती है बत speed हमारी scalar quantity है velocity vector quantity है तो velocity निकालेंगे तो displacement upon time और अगर यहीं speed होता तो distance upon time तो displacement यानि distance तो distance अभी अभी हम पढ़ चुके हैं L और timing की हो गई क्या T तो L upon T, T उपर गया तो L T minus 1 बन गया सेम उसी तरीके से acceleration अभी मैं केवल उन्ही terms की dimension आपको पढ़ा रहा हूँ जो आपने last year पढ़ें है terms आगे चलकर कुछ नए terms भी आएंगे वो भी हम अभी देखेंगे acceleration formula हम लोग जानते है change in velocity upon time velocity अभी मैं निकाल चुका हूँ velocity बन जाएगी L T minus 1 और time हो जाएगा वेटा T तो T उपर जाएगा तो 1 T उपर जाके T minus 1 बनेगा और 1 minus 1 पहले से तो overall बन गया L T minus 2 एक बात का जरूर ध्यान रखिये कि dimensions हमेशा big bracket के अंदर ही लिखेंगे इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है next हम force पढ़ते हैं तो force क्या होगा force हम लोग जानते हैं mass into acceleration क्या बन जाएगा mass की हो गई M और acceleration अभी हमने उपर निकाला L T minus 2 तो force की dimension निकल कर आगई M L T minus 2 similarly work अगर हमें find out करना है तो work है जुकस्टू क्या हो जाएगा force into displacement force अभी हम उपर से निकाल चुके हैं M L T minus 2 और displacement यानि L तो L का multiply L से हुआ तो L की power 2 हो गया यहाँ पर total dimension आ गई M L square T की power minus 2 आई आगी चलते हैं अब next dimension हम लोग पढ़ने जा रहे हैं acceleration due to gravity अब gravity की वज़े से acceleration तो है तो यह acceleration ही इसकी dimension भी वही आएगी L T minus 2 लेकिन कैसे आई एक बार फिर से देख लेते हैं तो acceleration due to gravity हम लोग निकाल सकते हैं weight upon mass तो weight मतलब force अ force का मतलब M L T minus 2 upon mass M M से M cancel हो गया unit आगई हमारी dimension आगई L T minus 2 similarly इसी तरह से अब हम power निकालते हैं तो power हम लोगों ने सुना है formula P equals to W upon T यानि की work upon time तो work अभी हम लोग पीछे निकाल ही चुके हैं dimension M L square T की power minus 2 timing की हमारी T हो जाएगी तो formula 1 T उपर जाकर 1 T minus और हो जाएगा तो 2 और 1 मिलकर total overall बन जाएगा M L square T की power minus 3 यहाँ पर थोड़ा सा कुछ गड़बर लग रहा है कि 1 T जब उपर जाएगा तो minus 2 था 1 T और उपर जाकर minus 3 बन जाएगा तो यहाँ पर जो हमारी power की dimension हो जाएगी वो M L square T की power minus 3 हो जाएगी इस चीश को ध्यान रखेगा linear momentum हम लोग जानते है momentum का मतलब क्या होता है mass into velocity अब mass यानि की M और velocity अभी हम उपर निकाल चुके हैं L T minus 1 तो क्या बन जाएगा M L T minus 1 kinetic energy half into mass into velocity square सुना होगा half M V square तो half तो ठीक है half एक fractional term है और इस तरह के fractional term जितने भी होंगे जैसे 1 by 2, 3, 4, 5, pi इन सब की कोई dimension नहीं होती है तो mass की dimension हो गई M velocity निकाल चुके हैं L T minus 1 तो L T minus 1 का square करेंगे तो M L का square L square और T की power minus 1 का square बहुत सारे लोग यहाँ पर गबल करेंगे कि सर minus into minus प्लस होता है लेकिन बेटा वो जब minus और minus का multiply होता है तब होता है यह लिखा है T की power minus 1 का square मतलब T की power minus 1 into T की power minus 1 तो बन गया T की power minus 2 ठीक है ना next अब हम लोग यहाँ से बात करते हैं potential energy हम लोग जानते हैं सुना भी होगा हम लोगोंने MGH यानि की mass into G का मतलब acceleration due to gravity और into height तो mass की तो M हो गई acceleration due to gravity अभी हमने उपर निकाली है L T minus 2 और height मतलब distance मतलब L हो गया तो total overall मिलकर हो गया L और L L square और T की power minus 2 तो M L square T की power minus 2 इसी तरह से अगर हमें pressure निकालना है तो pressure का हो जाएगा force upon area तो force मतलब M L T minus 2 उपर निकाल चुके हैं और upon area का मतलब L square तो 1 L से 1 L तो cancel हो जाएगा और 1 L जो बचेगा उपर जाके minus बना देगा तो M L minus 1 T minus 2 अभी तक जितने भी terms की आपने dimension पढ़ी ये ऐसे terms थे जिनको आपने या तो class 10th में पढ़ा है या तो इनके बारे में class 9th में पढ़ा है अब आगे कुछ new terms ऐसे use होने जा रहे हैं जिनके बारे में आपको मालूम नहीं है तो परिसान होने की ज़रुत नहीं है जैसे जैसे आप physics में class 11th में आगे chapters पढ़ते जाएंगे ये terms आपके introduce होते जाएंगे तो आपको पता चलता जाएगा कि ये क्या है फिलाल बस हमें इनका formula ध्यान रखना है तो हम इनकी dimension इसली निकाल सकते है जैसे impulse तो impulse होता है बेटा force into small time of interval तो small time मतलब time ही है तो force अभी हम लोग find कर ही चुके है ml t minus 2 into time का मतलब हो जाएगा t तो जब इसका हम multiply करेंगे तो बन जाएगा ml और t की power minus 2 और t की power plus 1 मिलके बन जाएगा t की power minus 1 ऐसे moment of force एक नाए term है मतलब force into force arm length मतलब ये वाला term length है length मतलब distance तो force की हो गई ml t minus 2 और into distance की हो गई क्या l तो अब एक चीज़ हमें यहां पर और ध्यान रखना है कि हमें bracket जरूर लगाना है अगर bracket नहीं लगाएंगे तो teacher dimension को cut भी कर सकता है तो ml square t की power minus 2 ऐसे ही एक important term है force constant of spring question इसकी dimension पूछी भी गई है कई बार तो इसके लिए हम लोग आ रहेंगे क्या applied force upon extension in length मतलब length में कितना extension खिचा हो आ रहा है तो force हम लोग पढ़ चुके है ml t minus 2 upon extension in length यानि कि l क्या जाएगा l से l cancel mt minus 2 आ गया आ गया यह और देखने अब हम लोग यहां से पढ़ने जा रहे है stress यह सब new words हैं लेकिन सब आपके 11th किस levels में हैं जैसे जैसे chapter आप पढ़ेंगे यह सब clear होते जाएंगे stress का मतलब क्या है force upon area अब force की dimension अब लोग निकाल चुके हैं ml t minus 2 area l square 1L से 1L cancel हुआ 1L उपर जाकर minus 1 बना देगा तो dimension आ गई ml minus 1 t minus 2 ऐसा strain का मतलब होता है extension in length upon original length extension in length है तो length और original length length cancel हो गई तो एक ऐसा टमाया strain जिसकी कोई भी dimension नहीं होती है इसलिए dimensionless है coefficient of elasticity क्या बन जाएगा यह stress upon strain stress की dimension अभी हमने उपर निकाली ml minus 1 t minus 2 रख दी strain हमें मालूम है dimensionless कोई फरक नहीं पड़ेगा यही dimension आ जाएगी surface tension क्या होता है force upon length force की हम लोगों ने पढ़ी है ml t minus 2 length की हो गई l l से l cancel हो गया formula बन गया m t minus 2 ब्रेकट जरू लगाए surface energy क्या होती है energy upon area क्या बन जाएगा l square से l square cancel कर दिया क्या बन जाएगा m t minus 2 velocity gradient important है change in velocity upon perpendicular distance अब कैसी भी distance हो है तो distance तो velocity की l t minus 1 और distance मतलब l तो l से l cancel हो गया आगया t minus 1 coefficient of viscosity एक यह भी बहुत important time है कई बार पूछा जाता है important है coefficient of viscosity क्या बनेगा force upon area into velocity gradient तो force m l t minus 2 पढ़ा हुआ है area l square और velocity gradient अभी उपर से हम लोगों ने निकाला क्या कि velocity gradient की value यहां से निकल कर आ जाएगी t minus 1 velocity gradient की निकल कर आ जाएगी t minus 1 अब देखें यहां पर भी एक term गड़बड हो रहा है और गड़बड कैसे हो रहा है velocity gradient की dimension यह रख दी गई है l t minus 1 बहुल से मैंने यह लिख दिया है तो अब एक काम करते हैं यहां पर कि velocity gradient की क्योंकि होती है t minus 1 तो यहां से l को हम क्या करते हैं हटाते हैं तो क्या बन जाएगा 1 l से 1 l तो cancel हुआ और 1 l उपर जाके बन जाएगा l minus 1 और t minus 1 उपर जाकर plus 1 बन जाएगा तो इससे minus होके t minus 1 बना देगा ध्यान रखिएगा तो यह बन जाएगा t minus 1 फिर से देखिए कि velocity gradient की जो dimension होती है वो t minus 1 होती है तो यहां पर रखेंगे next gravitational constant capital G अब ध्यान रखिएगा कि जो एक हम लोगों ने small g पड़ा था वो acceleration due to gravity था यह gravitational constant है तो ध्यान रखिएगा हम लोग क्या करते हैं कि जब capital G की dimension निकालनी है तो इसका formula होगा force into distance square upon mass square क्या बन जाएगा force का मतलब m l t minus 2 into l square upon mass का square यानि m square 1m से 1m cancel हो जाएगा m minus 1 फिर l square और l मिलके हो गया l cube और t की power minus 2 as it is लिखा हुआ है बहुत सारे लोगों की मन में question आ रहा होगा कि सर इतने सारे formula कैसे ध्यान लखेंगे कैसे यह हमें कैसे मालूम चलेगा कि gravitational constant f into distance का square upon mass square होगा तो बेटा परहसान होने की जुरत नहीं है जैसे जैसे terms आप पढ़ते जाएंगे आगे के chapters में तो वो terms आपके दिमाग में आते जाएंगे वो आपको ध्यान रहेंगे आई आगे और देखते है gravitational potential क्या होता है gravitational potential यह होता है बेटा work upon mass work की dimension हम पीछे पढ़ चुके है क्या M L square T की पावर माइनस 2 और mass M M से M cancel कर दिया क्या बन जाएगा L square T की पावर माइनस 2 gravitational field strength क्या होगी force upon mass force की भी पढ़ चुके है हम लोग M L T माइनस 2 mass की M, M से M cancel हो जाएगा क्या बन जाएगा L T माइनस 2 frequency हम लोग जानते हैं one upon time period होता है तो one upon time period का T हो गया T की पावर माइनस 1 radius of variation एक तरीके की distance होती है simply L हो गया moment of inertia important है कई बार use में आएगा moment of inertia क्या होता है mass into distance का square तो mass M distance का square L square बन गया M L square एक important ये भी है angle तो angle is a question होता है arc मतलब एक तरीके से length होती है और upon क्या radius तो दोनों हमारी क्या है distance है यानि कि L upon L क्या बन जाएगा ये भी आजाएगा time हमारा dimension less अब आगे हम लोग यहां से बात करते है कि angular velocity अब ये angular velocity क्या होता है तो ये आएगा angle upon time तो angle अभी हम लोगों ने निकाली dimension less होती है कुछ नहीं है इसका मतलब सबकी power 0 upon time मतलब T उपर गया T-1 angular acceleration क्या होता है formula change in angular velocity upon क्या time angular velocity अभी अभी हम लोगों ने निकाली T-1 और time का मतलब क्या T उपर जाके T-1 और हो गया तो total बल गया T की power minus 2 आगे और देखते है अब हम लोगों को पढ़ना है कुछ और अच्छे terms आ रहा है ठीक है न ये थोड़े से आपको tough लग सकते है लेकिन जैसे जैसे इन terms के बारे में chapters आप आगे पढ़ेंगे आपको ये भी बहुत सरल लगेंगे angular momentum क्या होता है कि वो एक पढ़ा था हम लोगों ने पीछे linear momentum वो था mass into velocity ये है angular momentum moment of inertia into angular velocity तो moment of inertia भी हमने पीछे निकाली dimension ml square angular velocity हम लोगों ने पीछे पढ़ी है ये भी t-1 total मिलके बन गया ml square t-1 torque क्या होता है कि moment of inertia into angular acceleration moment of inertia भी पीछे पढ़ा हम लोगों ने ml square और angular acceleration हमने पीछे पढ़ा है t-2 total मिलके हो गया ml square t-2 इस specific heat ये क्या होती है c से represent करते हैं इसको ये होगा heat energy upon mass into temperature rise ध्यान दखियेगा एक यहाँ पर नय atom introduce होने वाला है कि यहाँ पर लोगों ने लगाया heat energy energy का मतलब क्या होता है energy की definition हम लोगों ने पढ़ी है capacity of doing work मतलब कि जो work होता है वही हमारी energy कहलाती है तो work की dimension तो हम पढ़ चुके है ml square t-2 और upon mass m और temperature एक देखी नय atom आ गया temperature को हम theta से represent करेंगे तो 1m से 1m capacity क्या होती है ये thermal capacity का मतलब mass into specific heat तो mass मतलब m specific heat का मतलब अभी उपर हम लोगों ने निकाला l square t-2 theta की power minus 1 total मिलकर बन गया m l square t-2 theta की power minus 1 latent heat ये क्या होती है latent heat मतलब l से represent करते हैं लेकिन ये L capital L ये distance नहीं है ध्यान रखिएगा l का representation sign होने का मतलब ये कता ही नहीं है कि ये distance है latent heat क्या होती है ये heat energy upon mass energy मतलब फिर से work same m l square t-2 mass का मतलब m m से m cancel हो गया क्या बन कर आगया l square t-2 coefficient of linear expansion ध्यान लखिएगा ये भी एक important time है क्या हो जाएगा increase in length upon original length into temperature rise तो increase in length ये भी distance हो गई original length ये भी distance है और temperature rise मतलब theta तो l cell तो cancel हो गया theta उपर जाकर बन गया theta की power minus 1 एक ये term हमारा निकल करा रहा ये very important है इसकी dimension कई बार exam में आती है coefficient of thermal conductivity क्या होती है ज़र द्यान से देखे कि heat energy into distance upon area into temperature into time अब ये कैसे याद करेंगे इसको याद करने का एक simple time भी है जब इसको हम पढ़ाएंगे कि ये coefficient of thermal conductivity क्या होता है तो ये formula भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा फिलाल अभी आपको याद करना पड़ेगा कि heat energy into distance upon area into temperature into time तो heat का मतलब heat energy मतलब work ML square T की power minus 2 distance का मतलब L area मतलब L square temperature मतलब theta और time का मतलब T अब क्या करेंगे ये L square से L square तो एक यहाँ पर क्या हो जाएगा cancel अब M और जब ये L है तो M into एक ये L फिर इसके बाद T की power minus 1 उपर और हो जाएगा तो total बन जाएगा T की power minus 3 और theta उपर जाएगा theta की power minus 1 gas constant एक ये भी important terms है gas constant आप लोगों ने पढ़ा होगा chemistry मेंग equation gas equation PV is equals to RT ये वही capital R है तो gas constant capital R क्या होगा pressure into volume upon क्या temperature तो pressure अभी हम पीछे निकाल चुके है इसकी dimension ML minus 1 T की power minus 2 into क्या हम लोगों को volume की रखनी है तो volume L cube और upon temperature temperature हम लोग जानते हैं क्या होता है theta होता है तो अब हम लोग यहां से क्या करेंगे कि ज़रा ध्यान से देखे कि M तो ठीक है L cube और 1 L minus 1 मिलकर बन गया L square क्योंकि 3 2 1 cancel हो जाएगा फिर T की power minus 2 theta उपर जाके theta की power minus 1 एक है plank constant ये भी important है बटा plank constant small h से represent करते है इसका कद़ई मतलब यह नहीं है कि यह height है ठीक है ना इस चीच का धान रखेगा कि हम यह नहीं कहेंगे कि यह plank constant का मतलब यह height है तो अब क्या हो जाता है यह plank constant का मतलब energy upon frequency energy मतलब work ml square t की power minus 2 t की power minus 1 क्या बन जाएगा यह t की power minus 1 उपर जाके plus 1 तो minus 2 से cancel हो जाएगा बन गया ml square t की power minus 1 तो इस वीडियो में हम लोगों ने जाना कि fundamental terms के बाद हमारी derivative terms क्या होते हैं और उनसे dimensions कैसे निकाली जा सकती है next वीडियो में हम लोग यह जानेंगे कि यह dimensions जो हमने निकाली हैं इन dimensions का हम क्या use कर सकते हैं इनसे कैसे numericals solve करेंगे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी thank you so much